ScholarshipTutor, अब आपकी तैयारी होगी जोरदार। Hello dear students, welcome back to my channel ScholarshipTutor। तो आज का ये वीडियो आपके लिए केवल महत्वपूर्ण ही नहीं बल्कि गेम चेंजिंग होने वाला है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आप एग्ज़ाम में आपके 90 नंबर पक्के रखे हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये जो आप देखने वाले हैं वो आपका ओरिजिनल पेपर होने वाला है। सेम टू सेम वही प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। तो बिल्कुल आपको फिक्र नहीं करना है एग्जामिनेशन का, और इस वीडियो को एंजॉय कीजिए और जल्दी पूरा पार्ट वीडियोस आपको अपलोड कर दिया जाएगा। तो आइए बेसब्री से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इससे बड़ी खुशखबरी की बात आपके लिए क्या हो सकती है। तो आइए अपने पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और जानकारी के लिए आपको बता दें कि मैंने आपको यहाँ पर इमेजेस यहाँ पर कुछ दिए हैं जिससे आपको कुछ इंटरेस्टिंग लगे। तो आपके एग्ज़ाम में ऐसा नहीं रहेगा, बट मैंने ऐसा इंटरेस्टिंग लगने के लिए किया है। तो आप बताइएगा कि आपको ये इमेजेस कैसा लगा जो मैंने साइड में दे रखा है। तो पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं बिना टाइम गंवाए। तो देखिए, निम्नलिखित में से प्राकृतिक खाद है, तो इनमें से कौन सा प्राकृतिक खाद है? यूरिया, पोटास, वर्मी कंपोस्ट या फिर सुपर फॉस्फेट। तो मैं तो आंसर बता ही दूंगा, लेकिन मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि जब भी मैं प्रश्न को पढ़ता हूँ तो आप अपने मन में उसका उत्तर बना के रखिए, और जब मैं आंसर बताऊँ तो उसे मिलाकर देखिए कि आप मतलब कहाँ लाई कर रहे हैं, आपका लेवल क्या है, आपको कितना आता है, कितना नॉलेज है आपके पास। उसके बाद अगर याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यूरिया। यूरिया एक प्रकार का प्राकृतिक खाद है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, जीव जंतु पेड़ पौधों की ऐसी प्रजातियां जिनका कोई प्रतिनिधि वर्तमान में जीवित नहीं है कहलाती है। यानी कि हमारी धरती पर ऐसे जानवर या फिर पेड़ पौधे जो कि हमारे पृथ्वी से ख़त्म हो चुके हैं, उनका विनाश हो चुका है, तो ऐसे जीव जंतु या फिर पेड़ पौधे क्या कहलाते हैं? तो उसे हम बोलते हैं, याद रखिएगा, विलुप्त प्रजातियां। यानी कि विलुप्त पौधे की प्रजातियां हो, पौधे हो या जानवर, जो भी इस पृथ्वी से ख़त्म हो चुके हैं उसे हम विलुप्त बोलते हैं। याद रखिएगा, उम्मीद है आपको याद रहेगा। जैसे आप डायनासोर को जानते होंगे, वो विलुप्त हो चुके हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा, प्रदर्शित पादप चित्र में अलैंगिक प्रजनन का कौन सा प्रकार पाया जाता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो जीन्स है ये आपका, तो ये जैसा आपका पिक्चर है वो दो वर्गों में विभाजित हो गया है, राइट। यहाँ पर दो खंडों में विभाजित हो गया है। तो जब एक खंड दो खंडों में टूट जाता है तो उसे विखंडन बोलते हैं। इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? इस प्रक्रिया को बोलते हैं हम विखंडन। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, रुधिर का लगभग कितना प्रतिशत भाग रुधिर कणिकाओं से बना होता है? तो यहाँ पर रुधिर का मतलब आपके खून से है। तो खून में लगभग कितना प्रतिशत भाग ब्लड कॉर्पस्कल्स यानी कि रुधिर कणिकाओं से बना होता है? तो इसका प्रतिशत हमारे खून में होता है चालीस प्रतिशत। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है पांचवा प्रश्न आपके सामने। देखिए, सर्दी जुकाम का संचरण करने वाला वायरस है। तो आपको जो सर्दी जुकाम होता है और इससे पार्टिकल्स निकलता है, तो ये कौन सा वायरस है जो ये आप आपके कारण यहाँ पर इसके कारण सर्दी जुकाम होता है? तो राइनो वायरस, इसका क्या नाम है? इस वायरस का नाम है राइनो वायरस, जिसके कारण आप सभी को सर्दी जुकाम होता है। सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं और एक एक प्रश्न आपके परीक्षा में आपको एक नंबर दिलाने वाले हैं और नब्बे के प्रश्न नब्बे नंबर दिलाने वाले हैं। तो ध्यान से पढ़िएगा और अगर याद ना हो तो लिख भी सकते हैं आप। छठवां प्रश्न देखिए, पादपों में जल का परिवहन होता है। तो पादपों में जल का परिवहन कैसे होता है? तो ये जाइलम के द्वारा होता है। जाइलम क्या है? जाइलम एक प्रकार का उत्तक है जो कि पादपों यानी कि पादप से यहाँ पर मतलब है पेड़ पौधे से। तो पेड़ पौधों में जल का परिवहन यानी कि जो पानी आप पीते हैं तो पानी डायरेक्ट आप गला में पीते हैं और आपका आराम से पेट में चला जाता है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि पेड़ पौधे कैसे पानी पीते होंगे? तो वही जाइलम के द्वारा, यानी कि जाइलम एक प्रकार का उत्तक है जिसके द्वारा यहाँ पर जल का परिवहन होता है उनके शरीर में, जल के शरीर में। प्रतिवर्ष पाँच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आप सभी इससे अवगत होंगे कि पाँच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो हम सभी जिस दिन शपथ लेते हैं कि एक पेड़ जरूर लगाना है, तो वो कौन सा दिवस है? विश्व पर्यावरण दिवस। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है हर वर्ष। आठवां प्रश्न है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? यहाँ पर देख सकते हैं कितनी बुरी हालत है स्कर्वी रोग से ग्रसित लोग की। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। और स्कर्वी रोग से बचने के लिए जैसे लेमन्स खाइए, नारंगी खाइए वगैरह वगैरह, जो कि साइट्रस फ्रूट्स हैं यानी कि खट्टे जो फल हैं, उसको खाने से विटामिन सी की कमी नहीं होती और स्कर्वी रोग से आप बच सकते हैं। अब अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस अंग की भीतरी सतह पर रसांकुर पाए जाते हैं? यहाँ पर रसांकुर क्या है? तो रसांकुर से मतलब है यहाँ पर विलाय, और विलाय है जो स्मॉल इंटेस्टाइन का एक भाग है, और ये आपको कक्षा दसवीं में मिलेगा, तो उसे आपको डिटेल में नहीं पढ़ना है, केवल याद करना है आपको। और यहाँ पर क्षुदा क्षुद्रांत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत जिसे आप बोलते हैं, क्षुद्रांत का मतलब है छोटी आंत। तो यहाँ पर देखिए छोटी आंत इसी को बोलते हैं, जो कि लिपटा हुआ है ऐसे करके, ऐसे ऐसे, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। आइए अगला प्रश्न हमारा है। आप सभी को बीच में डिस्टर्ब करने के लिए सॉरी, लेकिन आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि हमने लॉन्च किया है टारगेट NMMS बैच, जो कि बिल्कुल फ्री बैच है। और इस बैच के माध्यम से आप सभी को, यानी कि NMMS परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए, उनके लिए सात दिन के अंदर अंदर बेहतरीन क्लास के द्वारा आपको तैयार करा दिया जाएगा, वो भी पूरे डिटेल्स के साथ। तो आइए, और आप इस बैच के बारे में जानना चाहते हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन हमारे रुधिर में, यानी कि हमारे खून में कैल्शियम के स्तर को नियंत्रित करता है? तो कौन सा हार्मोन ऐसा है? तो ये है आपका पाराथायरॉयड हार्मोन। पैराथायरॉयड हार्मोन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि कैल्शियम के अमाउंट को आपके खून में मेंटेन करता है। अब अगला प्रश्न हमारा है ग्यारहवां प्रश्न, मेढक के हृदय में होते हैं। आपका हृदय होता है, हम हमारे जो आप बोलते हैं दिल, धड़कन हमारे पास भी होता है, ठीक उसी प्रकार एक मेढक के पास भी अपना दिल होता है। तो उसमें क्या होते हैं? उसमें होते हैं आपके आ, मेढक के पास दो आलिंद और एक निलय, यानी कि टू ऑरिकल्स और वन वेंट्रिकल। तो ये क्या होता है? आलिंद और निलय, आप सभी इससे परिचित नहीं होंगे, मुझे पता है। तो आलिंद और निलय हमारे हृदय का एक भाग है, जिसे आप कक्षा दसवीं में पढ़ेंगे ये सभी। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, केवल रट लीजिए इन सभी को। रट सकते हैं तो रट लीजिए, घोर के पी जाइए, लेकिन पी जाइए, तभी आपको नंबर मिल पाएगा। चलिए अगला प्रश्न हमारा है, मछलियों में पानी में तैरने या गति करने के लिए कौन से अंग सहायता करते हैं? तो मछलियाँ आपको पता होगा पानी में तैरती है, तो कौन सा मछली का ऐसा भाग है जो उसे आगे धकेलती है, आगे धकेलने में मदद करती है और जिससे वो स्पीड अपना बढ़ा सकती है? तो स्पीड बढ़ाने के लिए यहाँ पर इसके पास फिन्स होता है। फिन्स किसको बोलते हैं? ये ये जो मछली का भाग है, ये ये जो पार्ट इसका है फिन्स, इसी को फिन्स बोलते हैं, जो मछली को मदद करता है आगे बढ़ने में और स्पीड बढ़ाने में। चलिए, जोंक किस अंग से श्वसन करती है? तो जोंक को आपको पता होगा, जब किसी को पकड़ ले तो हालत ख़राब कर देता है, इससे आप बिल्कुल जानते होंगे, इसे बच के रहिएगा। <laughs> चलिए, तो ये किससे श्वसन करती है? तो ये त्वचा से श्वसन करती है। अब चलिए अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से वक्षीय कंकाल का भाग है, थोरेसिक स्केलेटन। वक्षीय कंकाल का भाग कौन सा है? कंकाल आप जानते होंगे यहाँ पर, ये आपके धड़कन के ऊपर हार्ट यानी कि आपका दिल जो होता है, दिल को सुरक्षित रखने का काम इसी का होता है, वक्षीय कंकाल का। इसको रिब केज बोलते हैं। तो थोरेसिक स्केलेटन का कौन सा ऐसा भाग है ये इन सभी में से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर यहाँ पर ये पेल्विक गार्डल, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। वन में सरे गले मृत जीवों में अपना भोजन प्राप्त करके प्राकृतिक आवासों को स्वच्छ सुरक्षित रखने का कार्य करता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा जानवर है जो कि हमारे आसपास जो भी जानवर मर गए हैं, सर गए हैं, उसको खाने का काम करता है और इससे हमारा आसपास का माहौल स्वच्छ रहता है। तो ये काम करता है इसमें हाइना। हाइना जैसा कि आप देख सकते हैं, हाँ कहाँ गया, यहाँ पर जरख, जरख इसको हिंदी में बोलते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर जरख ऐसा ही होता है, कुछ ऐसा ही दिखता है और खाते रहता है। देख सकते हैं कितना सरा गला सा मांस खा रहा है। तो ये इससे हमारा आसपास का माहौल भी दुर्गंध से भागता है, दुर्गंधित नहीं होता है। वायु उदाहरण है। वायु किसका उदाहरण है? हवा। हवा इसे तो देख नहीं सकते, महसूस कर सकते हैं, जैसे ये एरोप्लेन उड़ रहा है, देख सकते हैं। तो वायु किसका उदाहरण है? तो वायु एक मिश्रण का उदाहरण है। क्योंकि मिश्रण का क्यों उदाहरण है? क्योंकि ये कई सारे गैसों में गैसें रहते हैं उसमें, जैसे नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, तो ये सारे गैसों का मिश्रण होता है और उसमें धूल के कण भी पाए जाते हैं। तो इसी के कारण इसे मिश्रण, हाँ, हवा को एक मिश्रण कहा जाता है, वायु को। और ठोस से वाष्प बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, ये आपको बताना होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं ठोस, आप देखते होंगे कि जब आप आरती करते होंगे तो उस कपूर में करते हैं, और कपूर को देखते होंगे डायरेक्ट जलाया, जलाया ही नहीं कि गैस में बदलना शुरू हो, डायरेक्ट उड़ जाता है, वो गैस बन जाता है। तो इस प्रक्रिया को हम सब्लिमेशन बोलते हैं, उद्वर्वपातन। और सभी की बात करें तो जैसे आप आइस यानी कि बर्फ़ को जैसे फ्रिज में रख दिया, उसके बाद पिघल जाता है तो लिक्विड में बदलता है, लेकिन ये तो डायरेक्ट गैस में बदल जाता है, वाष्प में उड़ जाता है डायरेक्ट। तो इस प्रक्रिया को सब्लिमेशन यानी कि उद्वर्वपातन कहता, कहा जाता है। अठारहवां प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अस्थायी परिवर्तन है? तो अस्थायी परिवर्तन क्या हो सकता है? मेल्टिंग ऑफ आइस, बर्फ़ का पिघलना, क्योंकि हमने फ्रिज से बाहर निकाला अपने बोतल को और वो पिघल गया, पिघलने के बाद फिर हम फ्रिज में रख देंगे, फिर बर्फ़ बन जाएगा, ऐसा टाइप का, है ना। तो ये एक अस्थायी परिवर्तन है, अस्थायी नहीं है, जब मन तब बदल दे, जब मन तब वैसा कर दे, मेरा मर्जी। अब अगला प्रश्न है, लवण के जलीय विलयन विद्युत के डैश होते हैं। एक्वा साल्ट सॉल्यूशन यानी कि अशुद्ध जल एक तरह से हो गया। अशुद्ध जल क्या सुचालक होता है? जी बिल्कुल सुचालक होता है इलेक्ट्रिसिटी का।
क्योंकि इसमें छोटे छोटे कण पाए जाते हैं और जिसके कारण वो सुचालक बन जाता है। लेकिन अगर शुद्ध जल की बात करें तो शुद्ध जल अगर हो तो वो विद्युत का कुचालक बन सकता है, कुचालक ही होता है।
आप सभी को बीच में डिस्टर्ब करने के लिए सॉरी, लेकिन आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि हमने लॉन्च किया है टारगेट nmms बैच, जो कि बिल्कुल फ्री बैच है और इस बैच के माध्यम से आप सभी को, यानी कि nmms परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए, उनके लिए सात दिन के अंदर अंदर बेहतरीन क्लास के द्वारा आपको तैयार करा दिया जाएगा, वो भी पूरे डिटेल्स के साथ।
लेकिन अगर साल्ट सॉल्यूशन की बात करें, अगर इसमें छोटे छोटे कण पाए जाएँ तो वो सुचालक हो जाता है, नहीं तो कुचालक होता है शुद्ध जल। बीसवां प्रश्न हमारा है किस धातु का गलनांक बहुत कम होता है? तो गैलियम का काफ़ी कम होता है गलनांक, इसका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो आइए, और आप इस बैच के बारे में जानना चाहते हैं तो आप आई बटन पर क्लिक करके उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं।
तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the very best.
धन्यवाद।